हर्याना प्रदेश के अंदर अगले 5 साल के लिए किसकी सरकार बने इसके लिए 5 अक्टूबर को हर्याना की जनता मद्दान करके तै करेगी कि अगले 5 साल हर्याना के करम विधाता भागय विधाता या ये हर्याना के शासक हर्याना पे राज किस पार्टी का रहेगा इसका फैसला होगा 5 अक्टूबर को 10 साल से हर्याना के अंदर भारती जंदा पार्टी की सरकार है जहां बीजेपी के लिए चुनौती है कि अपनी सरकार को वापस कैसे बचाएं यानि कि हैट्रिक कैसे लगे कॉंग्रेस की 10 साल से सत्ता से दूरी है तो कॉंग्रेस के लिए महत्रपूर्ण ये है कि किस प्रकार से हर्याना की सत्ता में वापसी हो इंडियन नैशनल लोगदल के लिए है कि दो दशक का सूखा कैसे खत्म हो हाथी के साथ मिलकर कर क्या इंडियर नैशनल लोगदल हर्याना में कोई करिश्मा करे जेजेपी जो पिछले चुनाओं में दुशेन चोटाला किंग मेकर बन गए थे और अपने 10 MLA's के दम पर हर्याना के डेपटी सीम रहे दुशेन चोटाला का हर्याना में क्या होगा ये तमाम बाते हैं जिसके लिए हर्याना के मद्दाताओं में राजनीती में रुची रखने वालों में सभी लोगों के अंदर माइक्रो मेनेजमेंट कैसा है और मैं इसी विशे पर आपसे बातचीत में हूँ कि हर्याना के अंदर भारती जन्ता पार्टी सत्ता की हैट्रिक बनाने के लिए कौन से ट्रिपल लेयर फॉर्मूले के साथ थी जिन में से दो फॉर्मूले तो पूरे हो चुके हैं और तीसरा भी चल रहा है हर्याना के अंदर जो चुनाव जिसकी रूप रेखा रची जा चुकी है हर्याना के अंदर एक महत्वपूर बात यह है कि एक बात चलती है कि हर्याना का चुनाव जो पिछले दस साल में अगर मैं आपसे कहूं तो इस चुनाव को मोडा गया जाट और नौन जाट की तरफ हरियाना के चुनाव को इसकदर लाया गया कि हरियाना के अंदर जाट मत दाता वर्सिस गेर जाट मत दाता है हलाकि होना तो यह चाहिए कि अगर जाट समाज की बात कर रहे हैं तो फिर पंजाबी समाज की ब्रामन समाज की दलिच समाज की PC समाज की OBC समाज की watermastajeev adesso की ये बाते हो लेकिन जगर बात आती है तो शीधा होता है जाट versus non-jaat खेर मैं आपसे बता रहा था कि भारती जंता पार्टी का जो bir normal management है जो यह भारती जंता पार्टी के रणिती कार है उन्हों हाला कि राजनितिक दलों के गटबंदन खुद होते हैं। पॉलिटिक्स के अंदर कौन व्यक्ति चुनाओ मैदान में उतर रहा है या किसके साथ समझोता कर रहा है क्या रणिती बना रहा है उनकी अपनी होती है। लेकिन उन सब के पीछे जो काना फुसी होती है जो चर्चाएं होती है वो कुछ संकेत दिया करती है। हर्याना के अंदर दो महतवपून गटबंदन हुए और एक तीसरा गटबंदन जो होना था वो हुआ नहीं। दो गठबंदन हुए एक गठबंदन हुआ इंडियन नैशनल लोगदल और भोजन समाज पार्टी का जिसमें कल हलोपा भी जुड़ गई हर्याना लोखित पार्टी गोपाल कांडा की पार्टी और जब इनलो और बसपा का गठबंदन हुआ तो राजनीतिक रणनीतिकारों ने एक बात कहनी शुरू की कि ये भारती जनता पार्टी के माइक्रो मेलेजमेंट का हिस्सा है और ये पार्ट वन है यानि कि जो इनलो बीएसपी का गठबंदन हुआ है इसके अंदर कहीं न कहीं भाजपा के नणीतिकार है अलाकि गठबंदन तो इंडियन नैशनल लोग जननायक जन्ता पार्टी और आजाज समाज पार्टी चंद्र शेखर रावन की पार्टी जन्धी आज केतेए उनकी पार्टी भी मार्मी वालों की पार्टी उन दोनों पार्टियों घठबंदन हुआ तब भी राजनितिक गरीयारे में एक चर्चा चल पड़ी? कि ये City दलित और जाट मद्दाता दोनों मद्दाताओं को इस समय माना ये जा रहा है कि ये दोनों मद्दाता कहीं भारती जनता पार्टी के खिलाफ हैं जब ये बात चलनी शुरू हुई तो फिर राजनितिक रणनीतिकारों ने भी मानना शुरू कर दिया कि समभवता ये भाजबा के माइक्रो मैनेजमेंट का ही हिस्सा हूँ बले ही इसका पता ना इनैलो को हो ना बीएसपी को हूँ बले ही इसका पता जेजेपी को और आईएसपी को ना हूँ लेकिन राजनितिक रणनीतिकार अपनी बात पताते रहे अब टिकेट वित्रन हो चुका है और नामांकर पत्र भरे जा चुके है भारती जंता पार्टी के साथ बात्चीच चली थी गोपाल कांडा के अलाइस की 15 सीटों से चल करके 2 सीटों तक बात आई थी लेकिन वो समझोता हुआ नहीं भारती जंता पार्टी के साथ इसके बाद में बात ये चली थी कि उनके जो कैंडिडेट आएंगे उस पर निर्भर काफी करेगा इस चुनाओं में भारती जंता पार्टी ने काफी मन्थन किया और कई ऐसे कैंडिडेट हैं आप मान सकते हैं कि रामविला शर्मा का टिकेट काट दिया गया महिंदरगट से रामविला शर्मा का टिकेट कटना लोगों की नजर में एक बात जरूर गई कि आखिर हुआ क्या लेकिन वैं आपको बताओं तो ये बीजेपी के माइक्रो मेलेजमेंट यानि की सत्ता की हैट्रिक के लिए तीसरा फॉर्मूला है राजनीती और शत्रंज दोनों ऐसे खेल हैं शत्रंज की चौसर पर जब गेम खेला जाता है जब खेल चला जाता है तो शत्रंज के अंदर कई बार अपने ही राजा को चेक्मेट करा दिया जाता है सिपाही से सिपाही का बलिदान होता है और राजा पर नजर होती है कई बार शत्रंज के खेल में होता है कि गोड़ा ढाई चाल चलते हुए और सीधा आटैक रानी पर करता है तो ये इसी प्रकार से कुछ राजनीती का खेल भी है राजनीती के अंदर अपने मोहरों को डाउन करने के लिए दूसरे मोहरे भी उचा ले जाते हैं बड़ी चर्चा है महंदरगड विधान सभा को लेकर मैं आपको महंदरगड का बताऊं जो 2019 का चुनाव परिणाम था महंदरगड में राम बिलाज शर्मा चुनाव हा रहे थे रावदान सिंग चुनाव जीते थे और उस चुनाव के अंदर एक महत्वपून बात हुई थी कि पूरू शिक्षा मंत्री रहे हैं बाददुर सिंग 2000 की चौधरी ओम प्रकाश चोटाला सरकार में शिक्षा मंत्री हुआ करते थे उनके बेटे है संदीब सिंग संदीब सिंग निर्दलिय चुनाव लड़े थे और उन्होंने बड़ी संख्या में वोट लिये थे इस चुनाव के अंदर कमल सिंग यादव को टिकेट दिया है भारती जनता पायटी ने रामबिला शर्मा का टिकेट काट करके और राजनितिक छेत्रों में ये चर्चा चल पड़ी है कि जो रामबिला शर्मा का टिकेट काटा गया है उसके पीछे बीजेपी की रणनीती है रणनीती ये है कि अगर कहीं भारती जनता पायटी कमजोर हो रही है तो फिर वहां कॉंग्रेस को भी आगे न बढ़ने दिया जाए और कोई तीसरा आ जाए और अब कहा जा रहा है कि संदीप सिंग वहां बड़े मुकाबले में है संदीप सिंग वहां बड़े मुकाबले में है और कमल सिंग यादव का नाम ने अगर चौकाया होगा जितना राम बिला शर्मा को चौकाया होगा भारती जनता पायटी में जितना राव इंदर जी सिंग और चौधरी धरमबीर चौके होंगे उतना ही चौके होंगे राव दान सिंग जब सजातिया उनके प्रत्याशी आ गए तो वोट बैंक के अंदर कहीं न कहीं डेंट जरूर लगेगा अगर मैं कुछ और विधान सभाओं की भी आपसे बात करता चलू एक विधान सभा के आपसे मैं बात कर लूँ सिर्सा विधान सभा के बारे में ही सिर्षा विधान सभा में कहा जा रहा था जब गोकुल सेतिया कॉंग्रेस में चले गए उनको कॉंग्रेस का टिकेट मिल गया तो चर्चाएं शुरू हो गए कि गोकुल सेतिया बहुत मजबूत कैंडियेट होंगे चर्चा थी कि भारती जंता पायटी और बीजेपी गठबंदन से या होंगे या बीजेपी से केंडियेट होंगे गोपाल कांडा लेकिन भारती जंता पायटी ने वहाँ पर अपना केंडियेट उतार दिया और वो उतार दिया OBC समाज से जांगणा समाज से अगर दूसरी तरफ चलते हैं तो फिर यहां पर अब गठवन्दन हो गया इंडियन नैशनल लोगदल का और गुपाल कांडा की पार्टी का गुपाल कांडा यहां से चुलाव लड़ रहे हैं इनलों उनको समर्थन देगी सिर्षा के अंदर इंडियन नैशनल लोगदल का बड़ा वजूद है मैं आपको याद दिला दू कि बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ जब अभे सिंग चोटाला और गोकुल सेतिया के बारे में कहा जाता था यह दौनों शेर हैं और अब फिर गोकुल सेतिया जब कॉंग्र पर बारी की सीट ले सकते हैं यहाँ कृष्णबाल गूजर के बेटे बैटे दयवेंदर चौधर और नगेंदर भड़ाना मजबूत दावएदार थे लेकिन बारती जनता पार्टी ने ना देवेंदर चौधरी को टिकट दिया ना नगेंदर भड़ाना को टिकट दिया जाए अगर कुछ ऐसा होता है कि बीजेपी केंड़ेट कहीं कमजोर हो और वहां पर अगर इंडियन नैशनल क्योंकि निरेश शर्मा वहां विधायक हैं पांस साल से विधायक हैं विधायक सत्ता पक्ष का हो एवक्ष का हो एंटिन गम्मेंसी जरूर बन जाती है उस हालात मे क्या एंडियन नैशनल लोगदल का टिकेट ले करके आना क्या ये भी किसी माइक्रो मेनेजमेंट का पार्ट भी हो सकता है इस प्रकार के बहुत सारे मामले आप पलवल के अंदर अगर दें तो पलवल विधानसभा छेत्र में बहुजन समाज पार्टी का टिकेट पवन एसपी के टिकेट के पीछे आखिर क्या सब चला था तो यह बहुत सारी बाते हैं जो माइक्रो मेनेजमेंट का हिस्सा हैं और जिसके तहत यह होता है कि किस प्रकार से दूसरे पार्टी के कैंडडियेट को कमजोर किया जाए क्या मैं आपको जो बता रहा हूँ कि भारती जनता पार्टी इस माइक्रो मेनेजमेंट से और इस सारे सिस्टम से सत्ता की हैट्रिक बनाना चाहती है आप इससे कितने सहमत है बीजेपी का जो माइक्रो मेनेजमेंट चला है यह उसको कितना फायदा दे सकता है और हर्याना क के अंदर अब की बार किसकी सरकार बन सकती है कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं जुड़े नहीं मारे साथ देखते रहें देश रोजाना हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सबस्क्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें